दुनिया में आपको जो काम करना है, वो एक चीज है, आप उसे कैसे करते हैं, वो अलग चीज है, जब आप दबाव के बात करते हैं, तो आप ये नहीं कह रहे हैं कि क्या करना है और क्या नहीं करना है, आप कह रहे हैं कि जीवन में चीजों को कैसे करना है, अगर एक अगर एक व्यवसाई की तरह जीना दबाव बन रहा है, तो इसे मत कीजिए, बीच पर टेहलने चले जाईए, लेकिन वहाँ भी दबाव है, है ना? तो दबाव नौकरी या उस ओदे की कारण नहीं है, जिसे आप संभाल रहें. दबाव और तनाव इसलिए हो रहा है, क्यूंकि आप नहीं जानते की अपने शरीर को कैसे संभालें, अपने मन को कैसे संचालित करें, और अपनी भावनाओं को कैसे संभालें. ये इंसानी सिस्टम इस धर्ती पर सबसे परिश्कृत मशीन है. क्या आपने इसका यूजर मैनियूल पढ़ा है? पूरी समस्या यही है. अगर आप वैसा करते हैं, तो बाहरी परिस्थितियां बसे खेल जैसी होंगी. आप किस हद तक खेल सकते हैं? हो सकता है कि आप मेरी तरह ना खेल पाएं, लेकिन आप अपनी सर्वोच्च शमता से खेलेंगे. और यह ठीक है. आपको किसी दूसरे की तरह नहीं खेलना है. लेकिन आपको अपनी सर्वोच्च शमता से खेलना चाहिए. अगर उसकी खोज नहीं की गई है. जब आप पर दबाव पढ़ता है, तो उसकी खोज नहीं हो पाएगे. जब आप पर दबाव पढ़ता है, जब आप तनाव में होते हैं, तो आप अपनी पूरी सर्मता के साथ नहीं जिएंगे. जब आप दबाव में हों, तो छोटे मुटे काम भी नहीं हो पाएगे. अगर आपके भीतर एक खास स्तर की शान्ती और मिठास है, तो आपका शरीर और आपकी बुद्धिमता पूरी तरह से काम करेगी. तो ये इस जीवन को पूरी तरह से खेलने के बारे में, ना कि किसी को कुछ साबित करने के बारे में. बात बस इतनी सी है, कि अगर आप सफल होना चाहते हैं, आखिरकार आपके आसपास का हर कोई सफलता का ही सम्मान करेगा. ठीक है? अगर आप सफल होना चाहते हैं, तो आपको अपने भौत एक शरीर और अपने मन का पूरे तरीके से उप्योग करना सीखना होगा. तो केवल दो ही चीजों का और यकीनन बाहरी हालातों को नियंत्रित करना होगा, पर बाहरी हालातों को संभालना मूल रूप से इस पर निर्भर करेगा कि आप अपनी बुद्धि मता और अपने शरीर का कितने अच्छे से उपयोग कर सकते हैं। आप उसे खुद ही पैदा कर रहे हैं। तो आप कह रहे हैं कि खुशी तभी आसती है जब आप सफलता प्राप्त करें। नई, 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 मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आप खुश हैं, सिर्फ तभी आपका शरीर और मन सबसे अच्छे स्थर पर काम करेंगे। अगर वे अपने सर्वस्ट्रेश्ट पर काम करते हैं, तो आपकी अपनी कापलियत और हमारे आसपास के हालात, वो कैसे काम कर रहे हैं, इस पर सफलता निर्भर करेगी। आपकी सफलता सिर्फ आपकी योगिता के बारे में नहीं हैं, हालात भी मौजूद हैं। ये सारी चीजें जिस थरा साथ आती हैं, उससे सफलता का स्तर तैह होगा। तो मैं ये कह रहा हूँ कि आप खुड जैसे हैं, वो पहला कदम है, आप जो करते हैं, वो दूसरा कदम है, लेकिन हर कोई दूसरे कदम को पहले उठाने की कोशिश कर रहा है, और ये कभी काम नहीं करेगा।